इस मार्केट में पैसे कमाने का एक ही गुरु मंत्र है, एक ही तरीका है जिससे आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो, एक ही तरीका है जिससे आप अपनी वेल्थ जनरेट कर सकते हो, वो है उस ऑपरेटर के सोचने का तरीका। अगर आपने जान लिया, उसके काम करने के प्रोसेस को आपने आइडेंटिफाई कर लिया, उसके चलने के प्रोसेस को आपने समझ लिया, तो गाइज आज आप इस मार्केट से अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि मैंने यहां पे प्रिडिक्ट किया कि यहां पे शॉर्ट नहीं करना, आपको लॉन्ग करके चलना है, आपने देखा हमारे को तेजी मिली। ऐसा कैसे मैंने यहां पर आपको बोला कि यहां पे बाइंग करनी है, हमारे को शॉर्ट नहीं करना, तो आपने देखा हमारे को यहां से मार्केट में तेजी देखने को मिली। ऐसा कैसे हो सकता है गाइस कि इतनी नीचे बॉटम पे आपको कहा कि बाइंग कर लो, यहाँ पे हमारा मार्केट ऊपर जा रही है, और आपने देखा ये हमने पूरी रैली एंजॉय किया। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा भी कैसे हो सकता है गाइस कि यहाँ पे 16,800 पे मैं वीडियो बना रहा हूँ और आप लोगों को बता रहा हूँ कि यहाँ से मार्केट 24,000 पे जाने वाली है, और जब मार्केट का प्राइस 16,800 था, जहां पर लोग 14,000, 15,000, 12,000 की बातें कर रहे थे, वहां से मैं कह रहा हूं यहां से हमारा बड़े टाइम फ्रेम में हमारी को यहाँ पे तेजी मिलने वाली है और हम यहाँ से 24,000 तक हम यहाँ पे जाने वाले हैं। और ऑलरेडी आपने देखा आज हम 22,400 तकरीबन टच कर चुके हैं, ठीक है। और ये पूरी रैली हमने एंजॉय करी है, कैसे? सिर्फ और सिर्फ उस ऑपरेटर की काम करने के प्रोसेस को मैंने थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करी है, जो कि आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो आप सोच सकते हैं ये वीडियो आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आपको इस मार्केट में पैसे कमाने हैं, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है, आपको उसकी सोच जैसे सोच लानी होगी। जैसे वो काम कर रहा है वैसे आपको काम करना होगा। जैसे वो प्रोसेस को फॉलो कर रहा है उसके प्रोसेस को फॉलो करते हुए आपको भी उसके साथ साथ चलना है। अब आप बोलेंगे अब हमारे को कैसे पता कि वो क्या सोच रहा है, अब हमारे को क्या पता वो क्या कर रहा है। वो जो भी कुछ कर रहा है आपको चार्ट पे दिख रहा है। ऐसा नहीं है कि वो कुछ भी करी जा रहा है और आपको दिख नहीं रहा, आपको दिख रहा है यहाँ पे। वो बात अलग है कि आप उसको देख करके भी समझ नहीं पा रहे। अगर आप Technical Analysis पे काम कर रहे हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस पे काम कर रहे हो, आप उसमें कुछ ईएमए लगा रहे हो, कुछ भी आपका ट्रेडिंग सेटअप है, वो सिर्फ आप अपने चार्ट को देख रहे हो कि वो हो क्या रहा है, बट आप उसके प्रोसेस को समझ नहीं पा रहे। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं उसका चलने का तरीका कैसा है। उसका मैंने एक और चीज नोट करी है, उसको जो काम करने का तरीका है, जो उसका पैटर्न है काम करने का, जो उसका सेटअप है, वो एक ही है, वो बार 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 उसी सेटअप को ही फॉलो करता है। तो आगे चलने से पहले गाइस, वीडियो पसंद आए इस वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, और कोई आपकी राय हो, कमेंट हो, ज़रूर करके बताएं। और समझते हैं ऐसा क्या सेटअप है जिससे आपको सीखने के बाद, समझने के बाद आपको एडवांटेज मिल सके, आप भी इस मार्केट को समझ सकें कि बड़ा बायर जिसका बहुत बड़ा पैसा है, बड़ा ऑपरेटर जो मार्केट में कहीं ना कहीं हैवी बाइंग कर रहा है या हैवी सेलिंग कर रहा है, उसका काम करने का प्रोसेस क्या है। चलो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जब भी कोई भी बड़ा बायर जब बाइंग करता है या सेलिंग करता है तो वो क्या करेगा, वो हैवी बाइंग करेगा, उससे क्या होगा, एक हमारे को एक बुलिश कैंडल मिलेगी, आपको भी पता, कोई नई बात नहीं है, मोरोबोजो कैंडल मिलेगी या कुछ भी नया आपको पैटर्न मिलेगा कि आपको पता है यहाँ पे कोई ना कुछ हरकत हुई है, आपको पता लग गया है यहाँ पे। या अगर कोई सेलिंग करेगा वो भी आपको पता लग जाएगा कि यहाँ पे सेलिंग आई है, यहां तक सबको पता है। अब क्या होगा मैं वो बताऊंगा कि जब भी उसका एक जो पैटर्न मैं हमेशा जो फॉलो करता है, जब भी वो मार्केट को ऊपर लेके जाता है, उसके बाद जो उस बंदे का एसएल होता है ऑपरेटर का, ये एसएल रहता है। और हमारी क्या गलती रहती है, हमारी गलती ये रहती है कि हम इसके बीच में एसएल लगाते हैं। कोई एसएल 38% पे लगाता है फिबोनाची रिट्रेसमेंट को लेकर के, कोई एसएल यहाँ पे लगाता है 50% पे, कोई एसएल लगाता है यहाँ पे 68%, 61.8% पे, कोई 70, कोई 80, सबके अपने अपने सेटअप है। अब ये जो आप बाइंग कर रहे हो यहाँ पे, कहीं पे भी अगर आपके बाइंग है तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे लॉस हो रहा है और लॉस हो रहा है और लॉस हो रहा है यहाँ तक। जब तक उसके लॉस के नीचे नहीं आएगा, जब तक इस पॉइंट के नीचे नहीं आएगा, ऑपरेटर हमेशा यहाँ पे बना रहेगा। अगर आप देखेंगे ऑपरेटर का जो एसएल होता है, एक टिक, एक रुपया, एक मतलब 5 पैसे भी स्टॉक के, वो भी उसके लिए बहुत बड़ा मैटर करते हैं, क्योंकि उसकी इतनी बड़ी क्वांटिटी है कि अगर थोड़ा सा भी नीचे आएगा तो उसका बहुत बड़ा लॉस होता है, जो कि उसको नहीं चाहिए। तो इस वाले पॉइंट के नीचे एक टिक भी आना अलाउड नहीं है, इवन की विक भी आनी अलाउड नहीं है, इवन की प्राइस का कैंडल जो उसकी जो आप विक कहते हो, शेडो कहते हो, वो भी नहीं आनी चाहिए। तो इतना बड़ा इसका रोल होता है। और जैसे यहां तक आप सब, हम सब हार जाते हैं, यार ये स्टॉक तो चल ही नहीं रहा, ये स्टॉक तो गिरता चला जा रहा है, वहीं आकर के वो एक्टिव होता है और दोबारा री एंट्री करता है, री बाय करता है और उसी स्टॉक को वो बुलिश करता हुआ ऊपर के ऊपर लेता चला जाता है। और यहां पर हम जो बेच देते हैं वो हम बेच देते हैं यहां पर डर के, लॉस होकर के, क्योंकि यहां पर जब मार्केट नीचे आ रही होती है हमारे को ट्रेंड का तो पता नहीं होता, ये हमारे इंडिकेटर सारे नीचे की तरफ होते हैं, हमारा आरएसआई नीचे की तरफ होता है।
आपका ईएमए वगैरह सारी नीचे होती हैं, तो वहां पर सब शॉर्ट कर रहे होते हैं और वहां पर ही जो ऑपरेटर होता है, जो बड़ा बायर होता है, वो यहां पर पैसा कमा रहा होता है, क्योंकि उसको नीचे दोबारा बाइंग करनी है। क्योंकि अगर वो यहीं से लेकर के चला जाएगा तो सारे के सारे आप उसके साथ ट्रेन में बैठ जाओगे ना। वो नहीं चाहता, वो चाहता कि मैं अकेला चलूं, क्योंकि वो चाहता कि जो मेरी वेल्थ है इस वेल्थ तक हर बंदा नहीं पहुंचे, तो वो यहां से लेकर के जाता है। अब ये जो पॉइंट है, ये जो एसएल है, ये एसएल अकेला एसएल का काम नहीं करता, ये एसएल आपकी डायरेक्शन बदलने का काम करता है कि अगर ये एसएल ब्रेक हो गया तो यहां से डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। इसका मतलब वो जो बड़ा ऑपरेटर है वो भी लॉस कर रहा है। तो मैंने ये चीज ऑब्जर्व करी है, जहां पे एक अच्छे बायर की एक अच्छी कैंडल मिली है, एक अच्छा पैटर्न मिला है, एक अच्छा सेटअप मिला है, वहां पर वो एसएल हिट नहीं होता। ये जितनी बार भी मैंने आपको यहाँ पे बाइंग करवाई है, आपको मैं दिखाऊंगा कि यहाँ पे करने का इनका तरीका क्या है। एक्सट्रीम नीचे तक लेकर आने के बाद भी प्राइस उनका ऊपर जाता है, उसके बाद जब ऊपर जाना शुरू होता है और यहां पर जब एक बार आप एग्जिट कर चुके हो, दोबारा आप एंट्री नहीं करोगे और प्राइस आपके आंखों के सामने चलता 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 चला जाएगा, चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा, आप री एंट्री कर ही नहीं सकते, आप बाय कर ही नहीं सकते दोबारा। और वो ही मेन होता है उस ऑपरेटर का खेल। और ये सारी चीजें अगर आप चाहते हो कि आप Technical Analysis सीख करके इसे समझ लोगे, नहीं कर पाओगे। ये करने के लिए आर एन इलियट वे, जो आर एन इलियट है, जिनका नाम रॉबर्ट इलियट है, उन्होंने इतनी मेहनत करी है, तब जाकर के उन्होंने इन पैटर्न्स को आइडेंटिफाई किया है। और ये पैटर्न को आइडेंटिफाई उन्होंने आजकल में नहीं किया, जबकि ये चार्ट्स है। आज तो हमारे सामने ये चार्ट है ना, हम तो इसको कैंडलस्टिक्स को देख पाते हैं, बट जब ये elliott wave theory आई थी तब ये नहीं थी हमारे पास कोई भी कंप्यूटर वगैरह। और ये थ्योरी नाइनटीन थर्टीज़ की है। उस टाइम पे भी इन्होंने, उस टाइम के भी ऑपरेटर जो हुआ करते थे, जो बड़े बायर्स होते थे, तब भी उन्होंने ये चीज़ों को पकड़ लिया और आज भी वही प्रोसेस चलता आ रहा और आगे भी यही प्रोसेस चलता रहेगा, क्योंकि इनका काम करने का एक ही पैटर्न है। अगर हमारे को चलना है उनके साथ तो उनके पीछे पीछे चलना पड़ेगा और उनकी सोच के साथ चलाना पड़ेगा। तो ये जो एक्सट्रीम जो हमारे को नीचे आता ना, ये हमारे को इससे बचना पड़ेगा और हमारा एसएल भी इस लेवल के नीचे रखना पड़ेगा जहां पर उस बड़े ऑपरेटर का, बड़े बायर का यहाँ पे पैसा इन्वॉल्व हुआ है हो जाता है। क्योंकि जो आप लोगों का स्टॉप लॉस है वो आप लोगों का स्टॉप लॉस है आपके मूड के अकॉर्डिंगली, आपका स्टॉप लॉस है आपकी पॉकेट के अकॉर्डिंगली कि मेरे को इससे ज़्यादा लॉस नहीं खाना, आपका स्टॉप लॉस है परसेंटेज के अकॉर्डिंगली, जबकि वो यहां पर कोई वैल्यू ही नहीं करते। स्टॉप लॉस चाहिए वहां पर जहां पर उस ऑपरेटर का स्टॉप लॉस है कि अगर वो कटेगा तो वो भी जाएगा और वो जाने वाला आसानी से नहीं है। अब आप ऐसा भी कैसे हो सकता है गाइस कि यहां से मार्केट चलती चली आ रही है और आपके मन में सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी चल रही है।
मार्केट नहीं चल रही होगी, नेगेटिविटी आती है, समझ आता है। मार्केट गिर रही है, नेगेटिविटी आती है, सही है, समझ आता है। बट ऐसा कैसे कि मार्केट ऊपर जा रही है और हमारे मन में नेगेटिविटी है? कि ऐसा कैसे कि मार्केट जो है नीचे नहीं आ रही, खड़ी नहीं है, ऊपर जा रही है, हमारा माइंडसेट कहता है कि मार्केट गिरेगी। ये क्या हुआ? इसका मतलब हम ऑपरेटर के अगेंस्ट चल रहे हैं, हम उसके साथ नहीं चल रहे। और पैसा कैसे बनेगा? उसके साथ चल के। तो यहां पर अगेन जहां पर आप यहां पे एग्जिट हो, जहां को जिसकी कोई वैल्यू नहीं है आपके एसएल की, और यहां पर आने के बाद आपके एसएल कट गए, मार्केट हल्की हो गई, मार्केट में भी और हल्की हो गई, जहां पर लिक्विडेशन है सबकी, ठीक है ना, तो वहां से मार्केट अगेन दोबारा ऊपर। और फिर वही बात कि हमारे पास तो माल ही नहीं है, मार्केट कहां से कहां पहुंच गई, हमारे पास बाइंग ही नहीं है। तो जब भी मार्केट में बाइंग आती है, एक्सट्रीम लेवल तक वो नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर एक्सट्रीम लेवल तक वो नीचे आता है, ठीक है, फिर ऊपर जाता है। और सिमिलरली जब मार्केट नीचे आती है इस तरीके से, वो एक्सट्रीम लेवल तक ऊपर जाती है, फिर नीचे आती है, फिर एक्सट्रीम लेवल तक ऊपर जाती है, फिर नीचे आती है। इस तरीके से काम करने का प्रोसेस है। ये जो ऊपर जाती है ना, यहां पर आकर के जो बुलिश होता है सेंटीमेंट वो बनता है। यहाँ पे जितनी भी खुशखबरियां, न्यूज, गुड न्यूज, ये वो सब आएंगी, और यहां से लगा यार ये तो अब ऊपर ही चला जाएगा यार, हम तो रह गए, क्योंकि वो इतना एक्सट्रीम लेवल तक आ जाता है। और सिमिलरली यहाँ पे कि वो इतना एक्सट्रीम लेवल तक नीचे आता है, जहां पर आके ऐसा लगता है कि अब तो मार्केट नीचे गई, नीचे गई, नीचे गई, शॉर्ट मारो, शॉर्ट मारो, शॉर्ट मारो, पर मार्केट अगेन ऊपर। और यहां से जो सेलर है, जो लेकर के आया है, उसका स्टॉप लॉस ये है। अगर आपने उसके स्टॉप लॉस को नहीं फॉलो किया, अगर आपने उसके स्टॉप लॉस को नहीं समझा, आपने उसके प्रोसेस को नहीं समझा, तो आप कांटा मार दो कि आप इस फील्ड से पैसे कमा सकते हो। हाँ, वो बात अलग है कि अगर आपने फंडामेंटल देख करके लॉन्ग टर्म के लिए रखा है, क्योंकि उसमें तो मार्केट नीचे आ रही है, ऐसा तो है ही नहीं कोई, वो तो एक्सट्रीम नीचे भी आएगी, उसके बाद अपना कट कटा के वापस ऊपर चलना शुरू हो जाएगी। बट जो ट्रेडर हैं वो नहीं काम कर पाता, और यही रीज़न है जहां पर सारे ज़्यादातर ट्रेडर जो है लॉस करते हैं। तो मैं कुछ चीज़ें दिखा रहा था आपको, वो बात कर लेते हैं, यहाँ से बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं मार्केट जो है नीचे आई, ऊपर गई, नीचे आई, ऊपर गई, नीचे आई। ये फाइव सबऑर्डिनेट में नीचे, जो कि हमारे एलियट वेव के अंदर पैटर्न्स बनते हैं, और यही हमारे को सीखने को मिलता है एलियट वेव के अंदर कि ये एक हमारा ट्रेंड हो गया। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि जब मार्केट यहाँ से बुलिश थी, उसके बाद मार्केट यहाँ पे नीचे की तरफ आई, तो इसने क्या किया, इसने ये किया कि इसने यहाँ पर सबको बेरिश कर दिया कि मार्केट नीचे जा रही, नीचे जा रही, नीचे जा रही है, और अचानक यहाँ पर टर्मिनेट हो गया पैटर्न और ये ऊपर आनी शुरू हो गई। और यहाँ पे जैसे ऊपर आई तो क्या हो गया, दोबारा से वही सिनेरियो जो कि यहाँ पर था पहले।
बुलिश कि भी यहाँ पे मार्केट ऊपर जा रही है, एक्सट्रीम ऊपर तक आई, एक्सट्रीम कहां तक आई देखो 80% तक ऊपर आई, और उसके बाद next candle red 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 नीचे, बिल्कुल कहां से नीचे, उससे भी नीचे, जैसे यहां नीचे आई बेरिश, फिर अगेन ऊपर, एक्सट्रीम ऊपर, इस लेवल से आप देखोगे कितना ऊपर तक आया, ठीक है, फिर अगेन नीचे। तो इस तरीके से हमारे को जब ऊपर जाती है मार्केट तो जो करेक्शंस आती हैं वो हमारे को बेरिश करती हैं, वो हमारे को एग्जिट कराती हैं। वहां पर हमारे को एग्जिट नहीं करना, हमारे को वहां पर उनकी थॉट से चलना है, उनके स्टॉप लॉस से चलना है, वो क्या प्रोसेस से काम कर रहे हैं उस लेवल से चलना है, तो जाकर के आप इस मार्केट में सर्वाइव कर पाओगे। यहां पे देखेंगे आप मार्केट ये ऊपर गई, इस कैंडल में कितनी नीचे तक आई, फिर ऊपर गई, फिर नीचे आई, फिर ऊपर गई, फिर नीचे आई, फाइव होगी ना। ये फाइव पैटर्न्स होते हैं जो हमारे को एलियट वेव में सीखने होते हैं। उसके बाद हमारे को एबीसी की करेक्शन भी सीखनी होती है। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि मार्केट यहाँ से नीचे आई और एक्सट्रीम ऊपर तक गई, तो क्या ये इसका एसएल था, स्टॉप लॉस वाला था? नहीं, ये इसका एसएल नहीं था, क्योंकि यहाँ पर जो है एक प्रॉपर पैटर्न है जिसको हम यहाँ पर एबीसी के फॉर्म में समझते हैं। तो ये सब चीजें आपको समझने के लिए एलियट वेव सीखनी पड़ेगी, क्योंकि उसके बिना कोई भी सोर्स नहीं है। अगर आपको ऑपरेटर तक पहुंचना है, उसकी सोच तक पहुंचना है, तो आपको एलियट वेव के पैटर्न्स को फॉलो करना होगा, क्योंकि वो ही पैटर्न्स में ये सारा खेल छुपा हुआ, इसी के अंदर सब कुछ है। उसके बाद आप यहां देखेंगे, यहां से मार्केट ये गई ऊपर, कितने सबऑर्डिनेट में गई, फिर फाइव में गई, ठीक। अब एक्सट्रीम नीचे तक आई, कितनी नीचे तक आई, यहां तक आई। क्या आप लोगों के जितने भी स्टॉप लॉस थे यहां पे कट गए सबके, यहां कट गए सबके, यहां कट गए, इसका क्यों नहीं कटा, ये वाला लेवल क्यों नहीं कटा, ये नहीं कटा। देखिए आप यहां पे, दोबारा दिखाता हूं आपको एक चीज और। यहां से ये मार्केट ऊपर गई, ये मार्केट नीचे आई, कितनी नीचे आई ये देखिए आप, और आपको एक्सपेंड करके दिखाता हूं। यहां पे मार्केट ये ऊपर गई, कितनी नीचे आई, यहां पे एक्सट्रीम नीचे तक, इतना और इतना रह गया बस फर्क। तो क्या हुआ, जो यहां पे बेरिश था बंदा ट्रेडर, वो यहां पर भी बेरिश था इसी वाले गिरावट में, तो यहां पर तो उसको था कि शॉर्ट मार और, बट नहीं, मार्केट अगेन ऊपर की तरफ, क्यों, यहां पर अब फेज चेंज हो चुका है, डायरेक्शन चेंज हो चुकी है। ये डायरेक्शन ही तो सीखना है, ये डायरेक्शन ही तो समझनी है, और ये डायरेक्शन नहीं समझी, ये स्टॉप लॉस एरिया नहीं समझे, इनका काम करने का प्रोसेस नहीं समझा, तो नहीं काम होगा, नहीं काम कर सकते इस फील्ड में। अगर हम सिर्फ सपोर्ट और रेजिस्टेंस को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, सिर्फ हम यहां पर ईएमएस को लगा रहे हैं, तो नहीं कर सकते। करेक्शन तो आएंगे, यहां देखो ये तो बड़ी करेक्शन आई यहाँ पे, तो यहां पर बाहर आएंगे। अब यहां पर क्या हुआ, अब यहां पे देखेंगे ये मार्केट यहां से नीचे गिरी, करेक्शन आई, ऊपर तक गई, एक्सट्रीम ऊपर तक गई, थोड़ा सा और ऊपर भी जा सकती थी, बट एक पैटर्न था यहाँ पे जो कि हम B wave, B weak B wave बोलते हैं। और उस टाइम पे मैंने कहा भी था आपको यहाँ पे कि वीक बी वेव बन रहा है और यहाँ पे आपको शॉर्ट करना है, तो आपने देखा उसके बाद यहाँ पे हमारे को नीचे आता हुआ पैटर्न मिला, तो ये पूरी रैली हमने शॉर्ट में भी काम किया। मेरी सारी वीडियोस अवेलेबल आप देखेंगे। तो हमारे को बेसिकली इनके पैटर्न्स को फॉलो करना है। अब भी यहाँ पर भी वही सिनेरियो, अब यहाँ पर मैंने आपको बाइंग दी, क्यों दी, उसका रीजन क्या था आपको भी मैंने बताया हुआ ऑलरेडी सारी चीजें, क्योंकि हमारे को यहाँ पे फाइव सबॉर्डिनेट मिले हैं। ये फाइव सबॉर्डिनेट जो है ये मिस्टर आर एन इलियट ने दिए हैं, रॉल्फ नेल्सन इलियट ने। कोई नहीं दे सकता ये चीज हमारे को, किसी के बस की नहीं है और किसी थ्योरी में ये चीज नहीं है। अगर ये हमारे को फाइव सबॉर्डिनेट मिल गया, इसका मतलब वहां पर बायर्स एक्टिव है कि जो बाइंग करके लेकर के आया है। यही पैटर्न है जो हमारे को सीखने हैं, समझने हैं। और उसके बाद हमारे को क्या है, A B C, A B C. और अगर आपको इसकी नॉलेज नहीं है, बहुत सी वीडियोस मेरी ऑलरेडी यूट्यूब के अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, आप सीख सकते हैं। सीखिए ये क्या आप सेटअप्स हैं। तो ये अगर आप प्रोसेस को समझ लेते हो तो आप काम करने के प्रोसेस को समझ लोगे ऑपरेटर के, जो कि बहुत जरूरी है। मार्केट यहां पे आप देखेंगे, यहां पे देखिए आप, मार्केट यहां से ये ऊपर गई, ठीक है, ऊपर जाने के बाद ये नीचे आई, फिर ऊपर गई। अब क्या किया इसने, इस लेवल का एसएल हिट कर दिया, ये वाले लेवल का। अब आपको लगा यहां से मार्केट तो ऊपर जानी चाहिए, आपका रेजिस्टेंस भी कट गया, मार्केट अगेन नीचे आ गई। जब नीचे आई तो वो इस लेवल के भी नीचे आई। बट ये चीज आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगी, क्योंकि इस टाइप के पैटर्न को हम बोलते हैं बी वेव स्ट्रॉन्ग, जो कि फ्लैट पैटर्न में आता है। तो यहाँ पे हमारे को एबीसी का पैटर्न मिला, उसके बाद हमारी करेक्शन खत्म होने के बाद अगेन ऊपर। तो डेली के अंदर इसमें क्या बना, तो डेली के अंदर भी इसके अंदर फाइव सपोर्टेड पैटर्न बना, जो कि हमारा इंपल्सिव पैटर्न होता है। तो चलते देखते हैं क्या बना बॉटम पे एक बार। यहाँ पे ये देखिए आप, ये हमारे ए वेव में नीचे आया, ये बी वेव में ऊपर गया और ये सी वेव में अगेन नीचे आया। यहाँ आने के बाद इसने अपनी फर्स्ट वेव करी और सेकंड वेव करी, क्योंकि अभी तक इलियट वेव को लेकर के लोग यही जानते हैं कि वन टू थ्री फोर फाइव का खेला, बस दैट्स इट, एबीसी सीख लो, इलियट वेव सीख ली। नहीं, ऐसा नहीं है। इससे आप इतना कुछ आप सीख सकते हैं, इतना कुछ आपको सीखने को मिलेगा, आपको हर एक मोमेंटम, हर एक मूव सीखने को मिलेगी। ये देखिए क्या किया इसने यहाँ पे, ये ऊपर गया, यहाँ से कितना एक्सट्रीम नीचे तक आया, फिर ऊपर, एक्सट्रीम नीचे तक आया, फिर ऊपर, ये है खेल, आगे फाइव सबॉर्डिनेट। तो ये चीज जब तक हम नहीं सीखेंगे, हम इस सेटअप्स को नहीं समझेंगे, तब तक हम नहीं पैसा कमा सकते। अगर आप सिर्फ और सिर्फ Technical Analysis के बेसिक्स पे कर रहे हो, नहीं बात बनेगी। आपको elliott wave theory सीखनी पड़ेगी।
आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, एंजॉय किया होगा आपने, कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप इसको डीपली सीखना चाहते हैं तो गाइस इसके अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं है। हमारे ट्रेडिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम्स रहते हैं, अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको इनके काम करने का प्रोसेस, कैसे ये काम करते हैं आपको मिलेगा। और अगर आपको इसके ऊपर देखना है कि एक्चुअली ये होता भी है क्या नहीं होता, तो इसके ऊपर मेरी बहुत सी वीडियोस हैं, आप वो देख सकते हैं। कैसे कैसे हम बॉटम पे हमने हर चीज़ को बाइंग करी है वो देख सकते हैं। गोल्ड को हमने बॉटम पे बाई किया है, बिटकॉइन को हमने बॉटम पे बाई किया है, बहुत सी कॉइन्स हमने बॉटम पे बाई किया, निफ्टी, बैंक निफ्टी, ढेर स्टॉक्स, सब कुछ है आपके पास। सब चीज़ देखिएगा, सोचिएगा, समझिएगा। मिलता है गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अपना ध्यान रखें।